हलो गाइज, वेलकम टू करियर मीडिया वन्स अगें, माइनम इस गुर्शन जहा और आज हम बात करने वाले नीट बीटी 2020 MCC की राउंड टू काउंसिलिंग की रेजल्ट आने के बाद, अब स्टुटेंट्स को क्या क्या चीज़ें करनी हैं राउंड टू काउंसिलिंग रेजल्ट आने के बाद, सबसे पहले मैंने मैंने कॉंग्रेशुलेशन उन सभी स्टुटेंट्स को जिन्होंने करियर मीडिया पर भरोसा किया और उनकी मन चाहिए seat राउंड टू काउंसिलिंग में उन्हें मिल गई है और वो उस seat पर जोईन करने के लिए प्रोसीड करने वाले हैं बाद की सभी स्टुटेंट्स जिन्हें seat नहीं मिली उन्हें घबराने की बिलकुल भी ज़ोरत नहीं है पूरी counselling अभी बागी है, states की counselling बागी है, D&B counselling बागी है, DMD की मौपफ round counselling बागी है जिसमें काफी जादा positive shift इस बार round 2 counselling में भी गई है, round 3 counselling में भी जाएगी तो घबराने की बात नहीं है, जिनें नहीं मिलेगी है, उन्हें भी definitely मिलेगी, जरूर मिलेगी अब आते हैं, MCC की, All India की round 2 counselling की result आने के बाद, अलग-अलग categories में students बट गए हैं यह आप कह सकते हैं कि हमने अपनी तरफ से माटा है, वो देख लेगते कौन-कौन से categories हैं एक category, वो students, इस category में, फर्स category में वो सारी students आते हैं, जिनने round 1 में seat मिली थी, वो round 2 में अपग्रेडेशन के लिए गए, उनकी seat अपग्रेड हो गई और अब वो अपग्रेडेड सीट पर जॉइन करना चाहते हैं तो वैसे students, जो category 1 में आते हैं, जिनने round 2 में अपग्रेडेशन में गए और उनकी seat मिल गई है, अपग्रेड हो गई है उनकी seat, वो आप उस seat पर जॉइन करना चाहते हैं, तो उन्हें क्या करना है? सबसे पहले उन्हें पुरानी institute से relieving letter इशू कराने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है पुरानी institute जाना और वहां से relieving letter इशू कराना और उस letter को फिर लेकर के new जो अपग्रेडेड इशू है उस institute में जाकर के show करना है इस relieving letter का महत जो importance थी वो last year 2019 तर थी इस साल इस relieving letter की कोई इतनी importance नहीं है तो आपको relieving letter issue कराने के लिए इतना ज्यादा ध्यान नहीं देना है बलकि आपको ध्यान नहीं नहीं देना है चाहे वो online भी issue हो रहा हो तो कोई problem नहीं है अगर वो issue नहीं हो रही है तो कोई problem नहीं ह नहीं online आपको relieving letter issue करवानी है और नहीं offline आपको relieving letter issue करानी है इस relieving letter के वज़ेशे आपके admission में कोई problem नहीं आएगी दूसरी बात क्या है MCC के तरफ से एक notice बेजी गई है जिसमें last date of reporting जो पहले 22 जून 2020 रखी गई थी उसे बढ़ा करके 30 जून 2020 कर दी गई है आप सभी student जिनकी seat upgrade हुई उन्हें upgraded institute में जिस institute में seat upgrade हुई है उस institute में physically जाना है और यह mandatory है कोई online नहीं offline physically सभी original documents को लेकर के अपने साथ उस institute में जाना है 30 जून 2020 से पहले और admission procedure को complete करना है offline आपको reporting करनी है और यह mandatory process है यह आपको करनी ही होगी अगर आप ऐसा नहीं करते हैं 30 जून 2020 से पहले तो आपके हाथ से यह seat चली जाएगी अब बात है कि क्या-क्या documents लेकर की जाना है तो documents के लिए आप instructions को follow करें या फिर आपको करना क्या है कि आपको जिस institute में आपको seat मिली है उस institute का email ID है उस institute के nodal officer का number है और उस institute का website दिया गया है आप अपने institute के अपने respective institute के website को visit करें उस पे चीज़े दी गई है कि किस तरीके से आपको proceed करना है अगर problem आती है तो nodal officer का आपके college का आपके institute के representative का number दिया गया है उन्हें call करें और उनसे पूछें कि किस तरीके से प्रोसीड करते हैं यह बात हुई एक कैटेगरी की एक कैटेगरी ऑफ स्टुएंट्स की जिसमें जिनमें वैसे स्टुएंट्स जिनकी सीट राउंड टू में अपग्रेड हो जाती है और वह उस सीट पर जॉइन करना चाहते हैं उनके बारे में हमने बात किये अब वैसे स्टुएंट्स जिनकी सीट अपग्रेड नहीं हुई मतलब राउंड वन में उन्हें एक सीट मिली राउंड टू में जब वो अपग्रेडेशन के लिए तो उनकी सीट अपग्रेड नहीं होती है वही राउंड वन वाली सीट रिटेंड रह जाती है और वो उस स जोईन अब नहीं करना चाहते हैं आप सभी स्टुडेंट्स के लिए जिनकी राउंड वन में वाली सीट ही राउंड टू में रीटेंड हो चुकी है उन्हें अप्ग्रेडेशन का कोई फाहिदा नहीं मिला उनकी सीट अप्रेड नहीं हुई उन सभी स्टुडेंट्स को 18 2020 शाम के 6 वजी से पहले पहले आपको से रिजा करनी होगी रिजाइं करनी का तरीका क्या है ओन् लैंस पहले होगी और को इंस्टुट को ई-mails करना होगा मेल करना होगा जो अधिसाइंट सब्ज्जेक्ट अब्सक्राइग कि आपको इंस्ट्यूट में इंस्ट्यूट में यह सीट मिली है और उस सीट को आप रिजाइन करना चाहते हैं तो इसे आप ऑनलाइन कर सकते हैं और आपको यह 18 जून 2020 शाम के 6 बैसे पहले पहले ही करना होगा एक बात का ध्यान रखें 18 जून 2020 के बाद पोर्टल क्लोज कर दिया जाएगा और अगर 18 जून 2020 शाम के 6 बैसे पहले आप रिजाइन करना चाहते हैं और आपने रिजाइन नहीं कि तो आप सभी इस्ट्यूट के ऊपर और इंडिया राउंड टू के इसे पहले सारे रूल्स इंपोस किये जाएंगे और उसके बाद फिर आपको उसके अंतरगत अपनी जो फॉर्ट फीचर है और जो मतलब रूल्स है राउंड टू की वह सारे रूल्स फॉलो करने होगे उसके बाद आप उस सीट को रिजाइन नहीं कर सकते उस सीट को फिर आप बजो शीट मिली है उसուट के वैबसाइट पर जाओ ई-मेल आइड निकार लो और उस इमेल आई-डी पे आप इमील करो कि आप उस सीट को रिजाइन करना चाहिपे कर ने आप तो नो स कफिर मिली भी तुंनोंने उससे fly exit ले लिया और राउंड तू में गए राउं टू में जब वो गए तो उन्हें ностью उन्हें फ्रेश शीट मिलती है उन्हें क्या करना है उन सभी स्टुडेंट को भी 30 जून 2020 से पहले 30 जून 2020 जो लास्ट एट है उससे पहले सभी ओरिजिनल डॉकुमेंट के साथ एस्ट जाना है और फिजिकल रिपोर्टिंग करनी है इन में वो सभी स्टुडेंट्स होंगे जो जो राउंड टू में जिनने फ्रेश सीट मिली और साथ में जो जिनने राउंड वन की सीट रिटेंड हुई है अगर वो जॉइन करना चाहते हैं तो भी वो स्टुडेंट्स भी जाकरके उन्हें भी फिजिकल रिपोर्टिंग कर और एक कैटेग्री है कि वैसे स्टुडेंट्स जिनने फ्रेश सीट मिली मगर वो जोईन नहीं करना चाहते हैं अगर आप फॉर्फीचर रूल से वाकिफ हैं और आप उसे जोईन नहीं करना चाहते हैं तो आप सभी को वैसे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है आपको कुछ कुछ भी नहीं करना है है और från जो युदि नहीं करना चाहते हैं तो हैसे ाको कुछ करने की सवestsबत講 ना कॉलेज को इनपॉर करने की ज़रुअट है ना कॉलेज जाने की सब् Hearing थे ना on-line कुछ छो तर जाने की मिल क обязательно करना है और आपको नहीं करना है आप कुछ भी नहीं करोगे, कुछ करोगे ही नहीं, तो आपको counseling से बाहर माना जाएगा, आपकी seat जो है आपसे ले ली जाएगी और वो उसे resignation ही माना जाएगा, तो ये तो friends यही ये वो चार categories थे जो जिसमें हमने students को divide किया है, और इन सभी categories के students को क्या क्या चीजे करनी है, य इस बात कर ज़रूर ध्यान रखें, कि दो, दो dates हैं, जिसे आपको बिल्कुल ध्यान में रखना है, एक है 30th of June 2020, 30th of June 2020, last date of physical reporting है, उस date को आप बिल्कुल ना भूले, और last date पर आपको depend भी नहीं रहना है, तो last date से पहले ही आप जा करके, अपनी जो physical reporting है, वो complete कर ले और द पर दूम में वो same seat retain हुई, जो आपको round 1 में seat में लिया है, और उस seat को आप छोड़ना चाहते हैं, तो यह आप 18 June 2020 शांके 6 वाजे से पहले ही आप उस seat को छोड़ सकते हैं, otherwise उसके बाद आप seat को नहीं छोड़ पाएंगे, तो यह दो date आप बिल्कुल ध्यान में रखें, और इसके according ही आप आगे चले, बाकि आप सभी students को career media के तरफ से all the best, best of luck for your future, उन सभी students जिनको seat मिल चुकी है और जिनको seat नहीं मिली है, वो call कर सकते हैं, पूछ सकते हैं, आपने doubts को clear कर सकते हैं, और आप सभी students आगे आपकी cash strategies हो सकती है या रहनी चाहिए, उसे लेकर के आ आप हमसे दियेगे नंबर पे call कर सकते हैं, जिसमें हम आपसे आपकी strategies को लेकर के आगे बात कर सकते हैं, हमसे हमारी guidance भी आप ले सकते हैं, paid counseling के लिए दियेगे नंबर पे call कर सकते हैं, तो इस वीडियो में फिलाल इतना ही, नेक्स वीडियो में, मुछ और updates के साथ नगोल